अब बात सावन को भगवान शंकर का महीना कहा जाता है ऐसी बानिता है कि सावन के महीने में भगवान शंकर की अराधना से भोलेनाथ सारी मनोकामनाएं पूरी करते हैं कहा ये भी चाहता है कि सावन के सुमवार के दिन जो भक्त भगवान शंकर और माता पार्वती की एक साथ पूझा करते हैं, उन्हें सौ भाग्य का वर्दान मिलता है। वही सावन के दूसरे सुमवार के मौके पर लखनों के मन का मेशर मंदिर पर भक्तों की भारी भिड़ देखने को मिले जिसका जायजा लिया हमारी संग्वादाता वर्तिका अगनी होतरी ने भक्तों के मांदाता है कि सावन के महिने में पार्वती जी ने शिव जी को पती स्वरूप पाने के लिए ही तब किया था और उनकी मनकामना पूर हो थी तब से ही सावन का में पार्वत कर था कि में चाए कि और अच्छा पती पाने के लिए वर पाने के लिए शिव जी की आराधना कर थी है मंधिर सबक्राइब है पुराने मंदिर का मंदिर है यहां की 명न इतने भगत आते हैं, अगर वह सचे मन की कुछ भी प्रातना करते हैं तो उनके मनों कामना पूर होती है और इसलिए इस मंदिर का नाम भी मन का मेश्वर मठ पड़ा और अगर हम आपको थोड़ा मंदिर का साथ सजवाट दिखाए तो आप देखें किस तरीके से फूलों की मालाओं से जालरों से सुंदर जालरों से र भक्त लग के आ रहे हैं और भगमान के दर्शन कर रहे हैं उनको बेल पत्र फूल फल दही दूद से उनका श्रिंगार किया जा रहा है और पूरे भापनाओं के साथ में भक्ती में पूरा महौल है यहां का आप देख सकते हैं कि कैसे लोग सुबे से ही यहां पर आना शुर रहे हैं वीडियो जनले सतीन के साथ वर्दे का अगनी ऊश्री नाशल वोईस लखनाओं झाल